एक अनदर MIUI का मोड रोम का अपडेट आ चुका है, जो कि मुझे रियली में पसंद आया है और आपको भी पसंद आएगा, जो कि हमारे device Poco X4 Pro और Redmi के Note 11 Pro Plus के लिए देखने को यहाँ पे मिलता है। और यहाँ पे काफ़ी चीज़ें ऐड करी गई है नई, जो कि पहले हमें देखने को नहीं मिलता था। और यहाँ पे अगर इसके अबाउट की बात करें तो आपको MIUI AR device के अंदर दिखाई देता है MIUI AR project V3, जहाँ पे आपको सारे डिटेल एंड एस्पेक्ट्स देखने को मिलते हैं और काफ़ी अच्छी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती है, जो कि आपके काफ़ी पसंद आने वाली है। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं और चेकआउट करते हैं कि इसमें क्या कुछ किस तरीके से वर्किंग एंड नॉन वर्किंग चीज़ें देखने को मिलती है और उसे कैसे ठीक करना है और इसे यूज कैसे करना है। वीडियो अच्छा लगता है लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें दोनों चैनल को, ताकि रेगुलर अपडेट आपको मिलता रहे। यहाँ पे जैसे आप अनलॉक करोगे देखोगे कि अनलॉकिंग एनिमेशन बिल्कुल डिफरेंट देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इसके बाद यहाँ पे आप देखोगे कि आपको MIUI का डायलर देखने को मिलता है, यानी कॉल रिकॉर्डिंग के बल्ले बल्ले है। लेकिन यहाँ पे गूगल का कॉन्टैक्ट दिया गया है, कोई बात नहीं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे मुझे ज़्यादा। MIUI का मैसेजिंग है। यहाँ पे सर्च बार मोनेट इफेक्ट के साथ थोड़ा डिफरेंट देखने को मिलता है। यहाँ पे लाइका का कैमरा दिया गया है और ये प्रॉपर काम कर रहा है, क्योंकि रिसेंटली दो चार अपडेट आए थे MIUI मोड के, उनमें ये काम नहीं करता था, बट यहाँ पे इसे फिक्स किया गया है, जो कि मुझे काफ़ी सही लगा है और आपको यहाँ पे दिक्कत है जो नहीं आएगा। इसके बाद यहाँ पे आप देखो फोल्डर इफेक्ट थोड़ा डिफरेंट आपको देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी सही है। अनदर कंट्रोल सेंटर के अंदर भी हल्का डिफरेंट लुक देखने को मिलता है। यहाँ पे स्टेटस बार बिल्कुल ही डिफरेंट लुक में नजर आ रहा है, जिसे आप और भी ज़्यादा मॉडिफाइड है जो कर सकते हो। अनदर ऐप्स को ओपन एंड क्लोज करें तो यहाँ पे आपको आइकन एनिमेशन भी अनलॉक देखने को मिलता है, जो कि ऑफिशियली इस device में शायद आपको देखने को नहीं मिला होगा। प्लस में यहाँ पे आपको साइन देखने को मिलता है, जहाँ पे आप ऑल भी विजेट्स ऐड कर सकते हो, जो कि ट्रांसलेट वर्जन वाले हैं और मुझे ये पसंद आया। अब आते हैं सेटिंग पे, जहाँ पे आपको देखने को मिलता है MIUI AR device के अंदर MIUI AR project V3, जहाँ पे अगर ऑल एस्पेक्ट्स की बात करें तो यहाँ पे आपको एंड्रॉयड 12 नज़र आएगा, वन जेन का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है, ऑफिशियल कर्नल वगैरह ही यहाँ पे यूज किया गया है। अनदर बैक आने के बाद यहाँ पे MIUI AR lab देखने को मिलता है, जहाँ पे इसके एक्स्ट्रा फीचर्स दिए गए हैं और इसका लुक मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और ये आपके वॉलपेपर से कलर को पिक करता है, जो कि काफ़ी सही है। जहाँ पे आपको एंटी फ्लिकर मोड देखने को मिल जाता है, जो कि आप यूज कर सकते हो। यहाँ पे थीम सर्वर आप चेंज कर सकते हो जो भी आपको चाहिए, बट चाइना वाला थीम सर्वर क्रैश करता है, चाइना वाला काम नहीं करेगा, तो बाकी आप अदर यूज करो, वर्किंग है। यहाँ पे जो आपको ऊपर का लुक दिखाई दे रहा है ना, उसमें आप मॉडिफिकेशन कर सकते हो, बस जो भी चेंज करके देख लो अच्छा लगता है उसे आप यहाँ पे यूज कर लेना, जो कि आपको यहाँ पे जो दिखाई देता है। और ये देखने में भाई मुझे यहाँ पे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा है, अलग अलग लुक एंड डिजाइन में आपको ये नज़र आते हैं, तो जो भी सही लगे वो आप रखो, मर्जी आपकी होगी। अनदर यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा टीम के ऑप्शन मिलते हैं। यहाँ पे DPI चेंज करके अपने फ़ोन के साइज को छोटा बड़ा कर सकते हो। मोनेट इंजन का एक बटन मिलता है जिससे आप रिफ्रेश कर सकते हो अगर आपका मोनेट ठीक से अप्लाई नहीं हुआ है तो। तो जैसे आप क्लिक करोगे, ये जैसा कि आपने देखा लॉक हुआ, उसके बाद थोड़ी देर में ये लाइट अप हो जाएगा, उसके बाद आप इसे अनलॉक करके यूज कर पाओगे। और ये अप्लाई चेंज यानी जो भी अप्लाई आपने किया वो चेंज नज़र नहीं आता, तो आप यहाँ पे अप्लाई चेंज का बेनिफिट लेके जो बदलाव ला सकते हो।
अनदर बैक पे आने के बाद यहाँ पे अबाउट ए आर देखने को मिलता है, जहाँ पे इनके सारे टीम का नेम देखने को मिलेगा और जिन्होंने हेल्प किया है। अगर इनमें से किसी से आपको कांटेक्ट करना है या इनके टेलीग्राम पे ज्वाइन करना है तो इन पे क्लिक करो, डायरेक्ट आप वहाँ पे पहुँच जाओगे। अनदर यहाँ पे वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन, जहाँ पे काफ़ी इंटरेस्टिंग से वॉलपेपर ऐड करे गए हैं जो कि आपको काफ़ी पसंद आने वाले हैं। उसके लिए सिंपली आपको यहाँ पे आना है, जहाँ पे टोटल यहाँ पे स्पाइडरमैन और बाकी अदर वॉलपेपर देखने को मिलते हैं। फिर से नीचे आने के बाद यहाँ पे टोटल सेवन और वॉलपेपर देखने को मिलते हैं। नीचे आने के बाद यहाँ पे टेन प्लस आपको देखने को मिलते हैं और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है करीब फोर्टी प्लस, यानी बहुत सारे यहाँ पे वॉलपेपर कलेक्शन आपको नज़र आते हैं जो कि आप यूज कर पाओगे। और इनमें से कई सारे वॉलपेपर मैंने टेलीग्राम पे शेयर कर रखा है, आप चाहो तो वहाँ से भी निकाल सकते हो। और अभी ऑन के अंदर जो टाइमिंग शुरू से मिलती है यानी लिमिटेड, ये आपको अनलॉक मिलता है, तो जितना चाहो उतना आप यहाँ पे यूज है जो कर सकते हो। अनदर वहीं पे कॉमन ऑप्शंस वगैरह मिलेंगे। डिस्प्ले के अंदर डार्क मोड वर्किंग है, 120 आप यहाँ पे इनेबल कर सकते हो। एंटी फ्लिकर मैंने शो कर ही दिया है। साउंड के प्रोफाइल पे आपको डॉल्बी और हैप्टिक वगैरह कंट्रोल करने के ऑप्शन है जो मिल जाएंगे। नोटिफिकेशन के अंदर यहाँ पे ग्रुप नोटिफिकेशन दिया गया है जो कि आप बेनिफिट है जो ले सकते हो। साथ ही साथ होम स्क्रीन, जहाँ पे आपको है जो ये एडवांस वाला लॉन्चर मैंने आपको पहले ही बता रखा है, न्यू एनिमेशन यहाँ पे अनलॉक कर सकते हो, फोल्डर के अंदर अलग इफेक्ट्स डाल सकते हो, यहाँ पे जो गूगल का सर्च बार है उसमें आप बदलाव ला सकते हो और साथ ही साथ यहाँ पे रिसेंट टैब को भी आप बदल सकते हो। और यहाँ पे आने के बाद आपको बैकग्राउंड कलर भी चेंज करने का ऑप्शन है जो देखने को मिलता है, जो कि मुझे काफ़ी सही लगा। फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट वगैरह आपके वर्किंग रहने वाला है। सिक्योरिटी वही आपको चाइना वाला जो फीचर्स है ना वो प्रोवाइड करता है यहाँ पे। साथ ही साथ यहाँ पे आपको ऐप्स के अंदर सिक्योर मोड देखने को मिलता है जो कि काफ़ी अच्छा है और अच्छे से काम भी करता है। एडिशनल के अंदर अगर लैंग्वेज सपोर्ट की बात करें तो मल्टी यहाँ पे ऐड करा गया है, तो जो चाहो लैंग्वेज वो यूज कर सकते हो। बाय डिफ़ॉल्ट वन जी बी ही देखने को मिलता है, यानी जो डिफ़ॉल्ट रहेगा वही रहेगा। और स्पेशल फीचर्स में वही आपको प्राइवेसी प्रोटेक्शन लैब, यहाँ पे सेकेंड स्पेस और फ्लोटिंग विंडो वगैरह देखने को मिलेगा। होम पे आने के बाद आप यहाँ पे नोटिस करोगे कि यहाँ पे आपको विजेट्स का प्रीव्यू देखने को मिलता है होम स्क्रीन पे, जो कि आप ऐड कर सकते हो जितना चाहिए उतना। कुछ एक्स्ट्रा ऐप्स यहाँ पे देखने को मिलता है जो कि ये ब्राउजर दिया गया है यहाँ पे, इसका आप यूज करो या आप क्रोम वगैरह पसंद करते हो उसका आप यहाँ पे यूज है जो कर सकते हो, मर्जी आपकी होगी। साथ साथ यहाँ पे मी का जो ब्राउजर है वो भी दे दिया गया है जो कि आप यूज कर सकते हो या फिर इसे डिसेबल भी है जो कर सकते हो। अनदर यहाँ पे हम बात करते हैं इसके परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट का, तो वो देख लेते हैं। लेकिन यहाँ पे जो वॉल्यूम पैनल है इसे भी थोड़ा सा चेंज एंड मॉडिफाइड किया गया है, जो कि मुझे यहाँ पे थोड़ा अच्छा और इंटरेस्टिंग लगा है। अनदर यहाँ पे कंट्रोल सेंटर भी काफ़ी हद तक आपको सही देखने को मिलता है, जो कि सही तरीके से यहाँ पे काम करता है। अब आते हैं टेस्टिंग के ऊपर। बाय डिफॉल्ट आपको यही वॉलपेपर नजर आएगा। अनदर यहाँ पे चार्जिंग जो कि 8 मिनट में 17% जाता है। कोई भी एप्लीकेशन आप नॉर्मली इंस्टॉल करोगे और वो अगर प्ले स्टोर से ब्लॉक है, अनसेफ है, तो कुछ इस तरीके से वार्निंग देगा। लेकिन आप सिक्योर मोड ऑन कर दोगे ना तब तो और भी चीज़ें हैं जो वार्निंग के रूप में शो करता है, वो अलग है। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट आपका device सर्टिफाइड नहीं रहता, लेकिन आप इसे फिक्स कर सकते हो। सेफ्टी नेट वाला जो प्रोसेस है ना फिक्स करने का, उसे आप फॉलो करो और ये आपका फिक्स हो जाएगा। उसके बाद आप बैंकिंग ऐप यूज कर पाओगे। अनदर यहाँ पे 19 मिनट में 37% चार्ज हो जाता है, जो कि सही है।
और ये है हमारा काफ़ी अच्छा खासा तो नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ थोड़ा बेटर हो जाएगा वन डे के बाद, तो गीकबेंच भी ठीक ठाक है। एल वन का सपोर्ट आपको मिल जाता है, सी पी यू थ्रोटलिंग जो कि मैक्स दो लाख उन्नीस हज़ार और मिनिमम एक लाख तिरासी हज़ार गया है। थोड़ा बहुत मैंने कैमरा की टेस्टिंग करी थी, ठीक ठाक है। यहाँ पे गूगल का जो फोटो स्टोरेज है वो आपको अनलॉक मिल जाता है और अनटूटू स्कोर भी ओवरऑल ठीक आपको देखने को मिलता है। गेमिंग के अंदर आपको 90 एफ मिल जाएगा। और स्टैंड बाय बैटरी ड्रॉप की बात करें तो 63 के बाद ये आता है हमारा 61, यानी फुल नाइट में 2% कहीं बैटरी ड्रॉप हुआ है, जो कि ज़्यादा नहीं है, काफ़ी सही है। और ये देखो आपका 90 एफ अनलॉक है, जहाँ पे आपको गेमिंग भी ठीक ठाक देखने को मिलता है, जो कि अच्छे से यहाँ पे काम कर जाता है। तो टोटल यही सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है इस रोम की तरफ से, जो कि काफ़ी सही लगा। और इसका जो बूट एनिमेशन है ना वो बिल्कुल ही डिफरेंट ऐड किया गया है और यहाँ पे एडवांस पावर मेनू भी देखने को मिलता है। तो चलिए मैं आपको बूट एनिमेशन शो करता हूँ। यहाँ पे कुछ इस तरीके से है, म्यूजिक थोड़ा डिफरेंट यूज किया गया है और जो टेक्स्ट वगैरह है वो काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे विजुअल हो जाता है। और थोड़ा लंबा आपको बूट एनिमेशन देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पे वेनम का ऐड करा गया है। काफ़ी डिफरेंट और इंटरेस्टिंग मुझे लगा है। और मैं भी इसका जो ऑडियो है ना वो नॉइज़ कैंसलेशन में जा रहा होगा, लेकिन हाँ देखने में काफ़ी मज़ेदार लगता है। तो टोटल यही सारी चीज़ें देखने को मिलती है। और रही बात इसे डालना कैसे आपके फ़ोन के अंदर, तो Twrp गाइड और इस रोम का installation Guide का लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, जिसे आप चेकआउट करके आप इसे अपने फ़ोन के अंदर आसानी से डाल सकते हो। और मेरे तरफ से तो भाई ये रिकमेंडेड होने वाला है, क्योंकि काफ़ी कुछ चीज़ें इंटरेस्टिंग आपको यहाँ पे और वर्किंग देखने को मिलती है। बट डिसीजन आपका होगा कि आप इसे डालना चाहते हो या नहीं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye.